नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं learn well चैनल। दोस्तों, ये आज आपके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो लेके आया हूं। बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था, बहुत सारे लोगों का फ़ोन भी आ रहा था कि अथराइज सिग्नेटरी हम लोग कैसे ऐड करें invoice के अंदर में, कि अगर हम invoice को प्रिंट निकालने जा रहे हैं तो उसमें आपका डिजिटल सिग्नेचर जो है वो ऐड होके आ जाए, जिससे आपकी तकलीफ़ जो है वो सारी तकलीफ़ दूर हो जाए। आप किसी को भी invoice वगैरह दें तो उसमें आपको साइन का टेंशन ना रहे, आप सीधा प्रिंट निकालें Tally से और सीधा सीधा आपका अथोराइज सिग्नेटरी वाले सील के साथ में या जिस भी सील के साथ में आप चाहें उस सील के साथ में आपका साइन हुआ invoice आप सामने वाले को दे सकें। तो बहुत ही आसान तरीके से हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो कैसे सॉल्व करना है चलिए बताता हूँ। सबसे पहले हमें एक टेक्स्ट फाइल ऐड कर लेनी है आपके कंप्यूटर में। इसके अंदर में हमें सिंपल सी कोडिंग लिखनी है। इसका आप एक नाम दे दीजिए कुछ भी। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग एक ब्रैकेट ले लेंगे। ब्रैकेट के अंदर में हमें लिख देना है हैश के साथ में पार्ट, उसके बाद कॉलन का चिन्ह लगाना है और फिर हमें लिखना है E X P I N V signature और ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। उसके बाद हमें जो पहले से ऐड फील्ड हैं सिग्नेचर वाले पार्ट के अंदर में invoice में, उसको हमें डिलीट कर देना है, अपना खुद का पार्ट वहाँ पे ऐड करना है। तो जो ऑथराइज सिग्नेटरी वाला पार्ट रहता है और बाकी चीज़ें उसको हम लोग डिलीट करेंगे। सबसे पहले यहाँ डिलीट लिखेंगे। डिलीट के बाद हम लोग एक कॉलन का चिन्ह लगाएंगे, लाइन लिखेंगे। उसके बाद फिर लाइन के बाद में लिखेंगे E X P S M P signature. Same ऐसे ही सेकेंड लाइन को भी हम लोग डिलीट करेंगे। ये तो हमारा सिग्नेचर का हो गया एक। दूसरा हमारा अथराइज वाला जो लाइन रहता है जिसमें अथराइज करके लिखे रहता है, तो यहाँ पे लिख देंगे authorise A U T H O U R I T Y authority करके। उसके बाद ऐड करेंगे ए डी डी अपना खुद का पार्ट और वहाँ पे यहाँ पे right field right part add करेंगे R I G S T right part, और आपका एक खुद का नेम यहाँ पे दे देंगे। मैं यहाँ पे learn well साइन करके लिख देता हूँ, आप अपने हिसाब से कोई सा भी नेम दे सकते हैं। इसको कॉपी करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हमें एक ब्रैकेट लेना है और उसके अंदर में हमें इसको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे हम ब्रैकेट में पार्ट लिखेंगे पी ए आर टी और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे।
अब हमें इमेज एक ऐड करनी है, अपने सिग्नेचर वाली इमेज। आपका सील और साइन करके आप फ़ोटो खींच लीजिए और कंप्यूटर में डाल दीजिए, या आप जैसा चाहें वैसा ऐड कर सकते हैं। तो सिग्नेचर वाली इमेज ऐड करने के लिए यहाँ पे हमें लिखना है ग्राफ टाइप, कॉलन का चिन्ह लगाना है और डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में हमें पथ पेस्ट करना है अपने सिग्नेचर का। तो आपको एक जेपीजी फॉर्मेट वाला सिग्नेचर ही यहाँ पे ऐड करना है। तो आपका जो भी यहाँ पे इमेज है उसका फॉर्मेट आपका जेपीजी वाला होना चाहिए। हम लोग इसके प्रॉपर्टी में चले जाएंगे और यहाँ पे सिक्योरिटी में जाने के बाद में हमें इसका पथ मिल जाएगा। पूरा लास्ट तक आपको कॉपी कर लेना है और यहाँ पे हमें पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में ये हमारा इमेज जो है यही वाला वहाँ पे लिख के आएगा, वही यही वाला वहाँ पे छप के आ जाएगा। और इसका हमें अलाइनमेंट सेट कर देना है थोड़ा सा। तो यहाँ पे हॉरिजेंटल अलाइनमेंट कर देते हैं, उसको सेंटर कर देते हैं कि ताकि आपका इमेज जो है वो सेंटर में रहे। और एक हाइट सेट कर देते हैं, हाइट रख देते हैं दो सेंटीमीटर और एक विड्थ भी सेट कर देंगे। तो इसकी लंबाई चौड़ाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो विड्थ इसकी दस सेंटीमीटर करीब रख देते हैं। और ये तो हमारा यहाँ पे इतना ही कोड था इमेज तक लाने के लिए, लेकिन कोड को थोड़ा सा कंप्लीट करते हैं और तो पार्ट के बाद में हम लाइन और लाइन के बाद में फील्ड भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे आप एक लाइन ऐड कर दीजिए, एक कुछ नाम दे देते हैं, एल डब्ल्यू करके मैं नाम दे देता हूँ। और सेम इसका एक डिफिनीशन भी बना लेंगे। और फिर उसके बाद लाइन के बाद हमें एक फील्ड भी ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं एक फील्ड ले लेता हूँ, सिंपल फील्ड करके, और सेम यही सिंपल फील्ड को यहाँ पे कॉपी करके ऐड कर लेंगे एक लोकल के साथ में। और फिर इसको सेट एज कर देते हैं। मैं यहाँ पे अपनी वेबसाइट का नाम, नाम डाल देता हूँ। तो दोस्तों ये कोड जो है ये कंप्लीट हो चुका है हमारा। चलिए फाइल को सेव कर लेते हैं एक बार और सेव करके इसको Tally के अंदर में डालेंगे।
तो tally में इसको डालने के लिए इसका प्रॉपर्टी में जाके आपको पथ कॉपी करना रहेगा। सेम ऐसे ही सिक्योरिटी में जाके यहाँ से पूरा लास्ट तक कॉपी करेंगे और आप इसको Tally E R P nine, Tally Prime दोनों जगह यूज़ कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको Tally Prime में यूज़ करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे हेल्प में T D L and add on में चले जाएंगे और यहाँ मैनेज लोकल टी डी एल में, और यहाँ पे हमें पथ पेस्ट कर देना है। सेम ऐसे ही आपका tally ERP9 में भी रहता है। पेस्ट करने के बाद में इसको सेव कर देंगे। तो दोस्तों कोड में हमें यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस करना है। यहाँ पे जो ऐड राइट पार्ट करके लिखा हुआ है इसको पार्ट्स कर देंगे और इसके जस्ट ऊपर में जो लाइन अथॉरिटी वाली है उसको हम लोग लिख देंगे बॉटम लाइन करके। तो इसको वापस से सेव करते हैं और चल के एक बार चेक कर लेते हैं। तो इसको हमें फिर से लोड करना पड़ेगा टीडीएल को, और यहाँ पे मैं प्रिंट निकाल लेता हूँ और एक बार देखते हैं किस तरीके से प्रिंट इसका आ रहा है। प्रीव्यू में चलते हैं और यहाँ पे एकदम बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारा टीडीएल जो है एकदम सही तरीके से काम कर रहा है और हमारा सील साइन दोनों चीज़ें यहाँ पे आ गई हैं। तो इस तरीके से हम लोग अपने कस्टमर को invoice प्रेजेंट कर सकते हैं, एक डिजिटल invoice निकाल के दे सकते हैं। उनको भी लगेगा कि हाँ यार बढ़िया अच्छी कंपनी है, अच्छा invoice वगैरह सब कुछ अच्छा डिजिटल वाला मिल रहा है। तो दोस्तों यह वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताइए और इस टीडीएल को आप ज़रूर बना के डालिए, बहुत ही काम की चीज़ है। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए, क्योंकि हमारे पास ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके बहुत ही काम की होने वाली हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।